अब यहाँ देखिए थोड़ा सा कि difference between, difference between LR0 और यहाँ पे yes LR1, सबसे पहरा point लिखेंगे कि LR0 क्या होता है, इसमें जो reduce होता है, इस reduce को लिखते हैं, terminal के नीचे, terminal के नीचे, नीचे, दूसरा point, yes LR, जो case में क्या होता है, कि यहाँ पिर reduce होता है, इस reduce को लिखते हैं, left hand side के, left, याने की left hand side, left hand side के नीचे लिखते हैं, left hand side के follow के नीचे लिखते हैं, नीचे लिखते हैं, ठीक, तिसरा point, यह diagram अगर बनाना होगा अपने exam में, तो बना लिजिएगा, यह बना, yes LR1, इसका मतलब क्या हुआ, कि जो grammar, जो grammar, LR0, असेप्ट कर रहा है, असेप्ट कर रहा है, तब यहाँ पे, yes LR1, बनाना को, असेप्ट करेगा, ठीक, तिसरा point यह बनाना लिखेगा, लेकिन, yes LR, extra grammar को, extra grammar को, असेप्ट कर सकता है, चौथा point यह बनाना लिखेगा, पूरा बनाना तरीके से, कि, yes LR1 का जो power होता है, वो greater होता है, LR0 से, ठीक, so this is the difference between LR0, और यहाँ पे, yes LR1,